आइए दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल BHU वाले the Historika में। आप लोगों को पता है कि हमारे चैनल पे the toppers talk की एक सीरीज चलाई जा रही है। इस सीरीज की एक इस कड़ी में आज हम लोग जुड़ने वाले हैं दूसरी टॉपर से, जो इंडियन कल्चर एंड आर्कियोलॉजी में अपना एक सीट BHU में कंफर्म किए हैं। तो आइए हम मिलते हैं जिन्होंने AIHC में अपना एक सीट BHU में कंफर्म किया है। स्वागत है आपका हमारे चैनल BHU वाले the Historika में। आपका नाम जानना चाहेंगे कि आपका नाम क्या है?
जी, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे यहाँ इस प्लेटफॉर्म में बुलाया। मेरा नाम Sakshi Pathak है।
और ये भी जानना चाहेंगे कि आपके स्कोर की क्या है?
जी आ, मेरे मार्क्स 269 आ रहे हैं।
हाँ, जब कोई टॉपर टॉप करते हैं, जिनका सीट सिलेक्शन हो जाता है, तो लोग जानना चाहते हैं कि उनकी रणनीति क्या है, उन्होंने कौन से बुक पढ़े। तो ये अब हम जानना चाहेंगे कि आपने क्या रणनीति अपनाई?
मैंने तो पहले एंशिएंट history में अपने बेसिक्स कवर किए, जैसे कि आर एस शर्मा की जो है वो मैंने पढ़ी थी।
हम्म।
इसके अलावा जो सेमेस्टर वाइज हम लोग के जो भी सिलेबस में प्रिस्क्राइब्ड बुक हैं वो मैंने पढ़ी थी। और उसके अलावा मैंने बहुत सारे एमसीक्यू सॉल्व किए थे और एमसीक्यू के लिए एक इंडिया प्लस बुक आती है, वो मैंने सॉल्व किए थे, उसके सारे एंशिएंट के पोर्शन, तो उससे काफ़ी हेल्प मिली थी मुझे।
अच्छा, ये जानना चाहेंगे कि आपने कहीं क्लास भी लिए थे पीजी की तैयारी के लिए, बहुत सारे बच्चे करते हैं, तो ये भी हम जानना चाहेंगे।
पीजी के लिए क्लास कोई अलग से तो मैंने नहीं ली थी, लेकिन फैकल्टी में सत्यपाल सर हैं, वो एक क्लास चलाते हैं ऐसे एंट्रेंस के लिए, एंट्रेंस के बच्चों के लिए, तो उसमें मैंने वो क्लास ज्वाइन की थी। तो उसके वो ज्वाइन करने के बाद मैंने काफ़ी सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस किए और बाकी सारे मेरे जितने भी डाउट्स थे वो क्लियर होते गए और बस मेरे सारे टॉपिक्स कवर हो गए।
और ये भी जान के मुझे अच्छा लगता है कि साक्षी हमारे जो Historika चैनल है उसका क्यूज फॉलो करती थी और बहुत सारी चीज़ें हम हम लोगों ने सिलेबस कंप्लीट किया था वो भी पढ़ती थी, तो उसके बारे में क्या विचार है?
देखिए, जो क्विज़ होते थे, एक Historika नाम का जो आप लोगों का टेलीग्राम चैनल है उस पर काफ़ी अच्छे अच्छे क्विज़ आते हैं, वो रात में होते हैं और काफ़ी अच्छे लेवल के क्विज़ आते थे, वो मैं डेली करती थी, तो उससे काफ़ी हेल्प मिली मुझे।
जी। toppers की बात में तो हम लोग जान लिए मुद्दे की बात, क्योंकि सब यही जानना चाहते हैं कि इन्होंने कहाँ से पढ़ाई की, किस चीज़ से पढ़ाई की। तो अब हम इस अगली कड़ी में जानना चाहेंगे कि ये कहाँ से ग्रेजुएशन की हुई है। तो
जी, मैंने अपना ग्रेजुएशन यहीं BHU MMB से किया है।
तो एमएमबी के बारे में जानना चाहेंगे कि एमएमबी के में पढ़ाई के मामले में कैसा माहौल है?
अब देखिए, BHU है ही फेमस अपनी पढ़ाई को लेकर के, और एमएमबी BHU में ही है, तो ज़ाहिर बात है काफ़ी अच्छी पढ़ाई होती होगी, तो काफ़ी अच्छी पढ़ाई होती है। और अगर बात करें हम आ, मैंने तैयारी कहाँ से की, तो उसमें जो हमारे प्रोफेसर डेली क्लास लेते थे, जो भी उनके लेक्चर्स होते थे, वो अगर आप फॉलो करती हैं तो एंट्रेंस में तो आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका हो जाएगा, क्योंकि जो नॉर्मली सिलेबस होता है वो वहीं से उठ के आता है, तो आप इजीली क्रैक कर सकते हैं।
तो अब हम आगे जानना चाहेंगे कि ये बिलोंग कहाँ से करती है, कहाँ से आई है ये पढ़ने के लिए BHU में, तो आप कहाँ से आ रही हैं?
जी आ, मैं बलिया से बिलोंग करती हूँ।
जी, तो बलिया में पढ़ाई के मामले में कैसा माहौल है, है आपके घर वाले क्या सोचते हैं? बलिया से यहाँ आना लड़कियों के लिए बड़ी बात होती है, तो उसके बारे में बताइए।
बलिया से यहाँ तक का सफ़र तो काफ़ी अच्छा रहा कहेंगे। ट्वेल्थ के बाद मैंने ग्रेजुएशन के लिए यहाँ पे अप्लाई किया था, मैंने एडमिशन भी ले लिया और मैं अब पीजी भी करने जा रही हूँ। पीजी में भी मेरा अच्छे मार्क्स है तो हो ही जाएगा, ऐसा कह सकते हैं।
हम्म।
और अगर हम बात करें घर वालों की, तो घर वाले काफ़ी सपोर्ट किए जाने के लिए और उन्हीं की बदौलत मैं आज यहाँ पे खड़ी हूँ।
हाँ, घर वाले के बारे में तो जानते हैं कि हमारे पेरेंट्स हमारे बहुत सपोर्टिव होते हैं, लेकिन जो हमारे रिश्तेदार होते हैं, जो हम लड़कियों को बोलते हैं कि बाहर ना भेजना है पढ़ने के लिए, तो वो ना कहीं ना कहीं हम लोगों को पीछे रोकते हैं। तो ये तो हम ये जानना चाहेंगे कि बलिया जो एक छोटा सा शहर, या आप उस छो, छोटे शहर से कहीं गांव से बिलोंग करती होंगी, तो वहाँ पे आ, क्या माहौल है, मतलब आपके रिश्तेदार आपके बारे में क्या सोचते हैं कि अब बीए हो गया है तो अब शादी के बारे में भी कुछ इस तरह से?
नहीं, अभी आ, मेरे रिश्तेदार काफ़ी अच्छे हैं, ऐसे शादी की बातें नहीं चल रही हैं, उन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया। तो फिर अब मेरा बीए के बाद एमए हो रहा है, फिर इसके आगे और भी पढ़ाई जारी रहेंगी, काफ़ी सपोर्टिव है।
हाँ, आप बहुत लकी हैं ऐसा लग रहा है।
जी।
इन्होंने यूजी इस बड़े से BHU जैसे बड़े यूनिवर्सिटी से किए हैं और पीजी भी करने जा रही हैं, तो इनका अब लक्ष्य भी बहुत बड़ा होगा, तो हम वो भी जानना चाहेंगे कि इनका आगे का लक्ष्य क्या है, आगे ये क्या करना चाहती है।
जैसे कि अभी आपने बताया लक्ष्य बहुत बड़ा होगा, तो वैसे बहुत बड़ा लक्ष्य तो नहीं है अभी तो। अब मेरा जो नेक्स्ट गोल है वो है कि पीजी के जो भी आ, साल है, मतलब दो साल जो पीजी के हैं, उसमें मैं जेआरएफ क्रैक कर लूँ और रिसर्च करूँ।
हाँ, जैसा कि हाँ लोग पीजी के बाद जेआरएफ करना चाहते हैं, कोई यूपीएससी करना चाहता है, लेकिन साक्षी जी का एम एक नेट जेआरएफ करने का है। जब हम किसी एग्ज़ाम का तैयारी करना शुरू करते हैं तो हमें लगता है कि होगा या नहीं होगा, मतलब पहले ही सोचने लगते हैं सफलता असफलता के बारे में। तो हम साक्षी जी से बात करना चाहेंगे कि कि आपको कितनी परेशानी महसूस होती थी जब आप तैयारी करते थे, तो क्या फील होता था?
जी, देखिए कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी हम लोग करते हैं तो एक प्रेशर फ़ील होता है कि पता नहीं एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, इसके दौरान काफ़ी स्ट्रेस आ जाते हैं। तो वो तो मतलब नेचुरली सबके साथ होता है। तो ऐसा मैं कहना चाहूँगी कि प्रेशर लेने की ज़रूरत नहीं है, आप ग्रुप डिस्कशन में बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं, दोस्तों से बात करके आप हल्का फ़ील कर सकते हैं, ठीक है? ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए। और देखिए जो भी एग्ज़ाम का जो भी सिलेबस होता है, अगर आपसे हंड्रेड परसेंट भी कवर नहीं होता है अगर, तो आप उसका सेवेंटी फाइव परसेंट तक आप अगर कवर कर लिया है तो आप उसी को बार बार रिवाइज़ करिए तो उससे काफ़ी हेल्प मिलती है।
हम्म।
अब इसको लेके हम लोग काफ़ी टेंशन में रहते हैं कि आ, इतना सिलेबस है, हमने इतना नहीं किया, पता नहीं एग्ज़ाम में अगर इस पोर्शन से पूछ दिया तो। तो ऐसा नहीं है, आप जितना पढ़े हैं उतने को ही बार बार आप रिवाइज़ करिए तो आपके अच्छे मार्क्स आ सकते हैं, आप कोई भी एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं।
साक्षी जी की बात सुन के हमें बहुत अच्छा लगा। ये बिल्कुल सही कर रही है कि हाँ, कहीं बोलिए कि हमें जितना आ रहा है उसे ही बार बार रिवीजन करना चाहिए। तो और और ये जानना चाहेंगे कि अब आप एमएमबी से, जहाँ आप महिलाओं से घिरी हुई थी, अब आप यहाँ फैकल्टी में आ रहे हैं पढ़ने, यहाँ लड़के होंगे, अब माहौल चेंज होगा, तो आप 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 कैसा महसूस कर रहे हैं अभी से कि अब अब लड़कों के साथ भी पढ़ेंगे?
जी जी। देखिए अभी वैसा तो परिस्थिति नहीं है कि अभी नॉर्मली कोई भी लड़की किसी भी लड़के के साथ बैठ के पढ़ सकती है, क्योंकि मेरी स्कूलिंग हुई है तो मैं किसी गर्ल्स स्कूल से हूँ नहीं, तो इसलिए मुझे कोई हिचक नहीं है, मुझे इसमें कोई परेशानी नहीं है।
हाँ, तो हम अभी बात कर रहे थे साक्षी पाठक जो कि बलिया से थी और इन्होंने बहुत ही अच्छा स्कोर किया है और अब इनका एडमिशन बीएचयू में पीजी में होने वाला है। जो पहले भी ये बीएचयू से ही पढ़ रही थी, लेकिन अब फिर से ये बीएचयू में ही अपना एक सीट कंफर्म किया है, तो हमें बहुत अच्छा लगा और हम बहुत बहुत ज़्यादा बधाई देना चाहते हैं हमारे चैनल हिस्टोरिका की तरफ से। आप हमारे चैनल BHU वाले दी हिस्टोरिका में जुड़े, हमें बहुत अच्छा लगा और आपके उज्जवल भविष्य के लिए हम बहुत ही शुभकामनाएं करेंगे।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जैसा कि आप एक और टॉपर से मिले, ऐसे बहुत सारे toppers के toppers आने वाले हैं, हमारे चैनल के साथ जुड़ने वाले हैं, तो आप हमारे चैनल BHU वाली the Historika के साथ बने रहे। हमारे चैनल अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और नोटिफिकेशन आइकॉन ज़रूर दबाइएगा। आप धन्यवाद।